हाय एवरीवन, चलो आज बनाते हैं हम तिल के लड्डू। तिल के लड्डू तो वैसे कई तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन जो आज मैं तरीका बताऊँगी वो बिल्कुल ही इजी है और ये बिना चाशनी के और बिना इसको घी इसमें डाले हम इसको बनाएँगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने आधा किलो मैंने सफ़ेद जो तिल होते हैं वो लिए हैं, इसको अच्छे से साफ़ किया हुआ है, ये मैंने चेक कर लिया है। और उसके बाद मैंने इसको कढ़ाई में इसको डाल दिया है। कढ़ाई में डालने के बाद मैं इसको हल्के से भून लूँगी। हल्के से मतलब इसको थोड़ा सा इसको सेक लेते हैं हम, या ताकि इसमें जो नमी है वो अच्छे से सूख जाए। तो इसको मिड आंच पर आप इसको अच्छे से ऐसे हिलाते जाइए और इसको फ्लेम को ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएँगे। तो स्लो करते हुए हमने इसको अच्छे से लाल होने तक, जब तक ये थोड़ा सा इनका कलर चेंज नहीं हो जाता, हल्का सा ब्राउनिश में नहीं आ जाता, तब तक हमने इसको ऐसे ही चलाते रहना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम इसको चलाते रहेंगे तो इसका कलर पाँच मिनट में ही चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ये कलर चेंज हो गया है। तो बस मैंने इसको मुश्किल से पाँच मिनट तक ही इसको चलाया है और उसके बाद मैंने इसको अलग से एक बर्तन में आप इसको निकाल दीजिए, क्योंकि हम इसको इसलिए कई बार क्या होता है, जो तिल होते हैं वो उसमें थोड़ा सा नमी रहती है। हमें नमी को सुखाने के लिए और इसको थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इनको इस पे मिड आंच पर इसको थोड़ा सा हमने सेक लिया। अब जैसे मैंने इसको निकाल दिया और इसको ठंडा होने के लिए मैंने पाँच मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है, कुछ एक तरीका तो ये है कि हम इसमें चाशनी बना के भी हम तिल के लड्डू बनाते हैं, लेकिन मैंने क्या किया, इसको मिक्सी के जार में डाल लिया है। मिक्सी के जार में डालने के बाद मैंने इसको चलाकर इसका महीन पेस्ट कर लिया है। पेस्ट इन सेंस कि मैंने इसको पीस लिया है। और उसके बाद जो पिसी हुई शक्कर है, जैसे आधा किलो में मैंने एक पाव ही शक्कर डाली है, ज़्यादा नहीं डाली है। अगर ज़्यादा मीठा आप खाते हैं तो ही ज़्यादा डालना, अदरवाइज़ इतनी भी काफ़ी है। तो इतना डालने के बाद जैसे ही उसको भी चला लें, चलाने के बाद फिर मैंने इस सारे पेस्ट को निकाल लिया। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि जो तिल का अपना ऑयल है वो भी निकल जाता है और इसके इसलिए ये बनाने में आसान हो जाते हैं। तो जैसे ही हमने इसका तिलों को पीसा है तो अब इसका जो इसमें ये हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है ताकि जो इसकी शक्कर है और ये तिल अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। मिक्स हो जा करने के लिए हमने इसको हाथों से इस तरीके से मिला दिया है कि ताकि इसमें कोई गांठें ना रहे और जो इसमें मिठास है, ये देखिए, ये बिल्कुल एकदम से अच्छे से इसका वो बन मिक्स हो गया और मैंने इसका लड्डू तैयार कर दिया। इसमें आपको मैंने ना इसमें घी डाला है फ्रेंड्स। अगर आप इसमें ड्राई फ्रूट डालना चाहते हो तो आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, ये आपकी इच्छा पर निर्भर है। अदरवाइज़ बिना आप ड्राई फ्रूट भी इसको अच्छे से बना सकते हैं। आप चाहो तो इसको मूंगफली भी फ्राई करके डाल सकते हो, नहीं तो आप इसको बिना खाली तिल के भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये कैसे लगे? और ये मतलब इतने अच्छे हैं, सॉफ्ट हैं कि जैसे नहीं तुम ये ज़्यादा जमते भी नहीं हैं, तो आप आसानी से इनको बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और आपको ये कैसी लगी? अगर आपको ये पसंद आई है तो एक लाइक तो और सब्सक्राइब तो बनता ही है, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मेरी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक.